नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Himanshu Bhatt. The health show की आज की इस वीडियो में हम Dr.Rajeev Kurele जी से ऐसे 5 स्टेप्स जानेंगे जिनको फॉलो करके आप घर पर ही अपनी त्वचा की देखभाल यानी कि अपनी skin care कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको फेस पैक भी बताए जाएंगे कि कैसे घर पर ही फेशियल करने के लिए आप नेचुरल जड़ी बूटियों से नेचुरल फेस पैक तैयार कर सकते हैं। साथ ही इसमें यह भी बताया गया है कि dry skin वाले, oily skin वाले और नॉर्मल skin वाले इस फेस पैक में क्या मिलाएं जो उनकी त्वचा के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। सर, आपको मेरा प्रणाम।
नमस्कार हिमांशु जी।
सर, आजकल तो लोग जनरली फेशियल कराने सैलून्स में जाते हैं, तो ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं जो नेचुरली हम लोग बना सकते हैं फेशियल पैक?
हिमांशु जी, प्रकृति ने हमें बहुत कुछ दिया है।
जी
अगर हम प्रकृति से यूज टू रहेंगे, प्रकृति के अनुकूल चलेंगे तो हम निश्चित रूप से 100% हम स्वस्थ रहेंगे।
हाँ जी।
वो शारीरिक रूप से भी रहेंगे, मेंटली भी रहेंगे और त्वचा से भी हम स्वस्थ दिखेंगे और सुंदर दिखेंगे।
हाँ
तो सुंदर बनने के लिए कुछ बेसिक स्टेप हैं जिनको आप घर में एक फेशियल पैकेज के रूप में आप कर सकते हैं। इसमें 5 स्टेप हैं। पहला स्टेप है क्लींजिंग। क्लींजिंग के लिए हम घर में दूध होता है, घर में हम दूध पीते हैं तो दूध पीना भी चाहिए और जो है दूध Skin की क्लींजिंग का भी काम करता है। बस इसके लिए हमें कच्चा दूध लेना होता है।
हाँ
कच्चा दूध हम एक कटोरी ले सकते हैं। एक कटोरी में थोड़ा सा उसमें 2-4 ड्रॉप हम लेमन के डाल लें और उसको सिंपल हमने जो है पूरी बॉडी पे मसाज करना चाहिए टुवर्ड the upper side.
हाँ जी
और उसको मसाज करने के बाद उसको हम टॉवल से साफ़ कर लें।
जी
तो ये पहला स्टेप हो गया क्लींजिंग।
जी हाँ, क्लिनजिंग का।
दूसरा स्टेप इसमें आता है हमारा ऑयलिंग, स्नेहन। स्नेहन के लिए घर में जो है सामान्यतः आपको मलाई मिल जाती है, घर में दूध मिल जाता है, घर में आपको तिल का तेल मिल जाता है, सरसों का तेल मिल जाता है, नारियल का तेल मिल जाता है, ऑलिव ऑयल मिल जाता है।
हम्म। जी। हाँ
तो एज पर the requirement, अमूमतः अगर पित्तज त्वचा है तो हम कोकोनट ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं।
हाँ
अगर वातज त्वचा है तो हम जो है तिल तेल का प्रयोग कर सकते हैं। अगर पित्तज है तो हम घी का प्रयोग कर सकते हैं, अगर सेंसिटिव अगर हमारी त्वचा है।
जी।
इसके अतिरिक्त अगर हमें जो है रूखी त्वचा है तो हम मलाई का प्रयोग कर सकते हैं। ऑलिव ऑयल भी बहुत अच्छा रहता है, anti wrinkle, anti ageing, omega 3 इसमें रहता है। तो बहुत सारे हमारे पास ऑप्शन है ऑयलिंग के, लेकिन ऑयलिंग करने से पहले क्लींजिंग हमें स्टेप अपनाना चाहिए। तो सेकंड स्टेप हमारा ऑयलिंग है। ऑयलिंग के बाद जो है हमारा होम फेशियल का तीसरा स्टेप है स्टीमिंग। स्टीमिंग अर्थात हमने जो है भाप के द्वारा, तो शोधन प्रक्रिया में हम लोग जो है क्लिनिकली भाप देते हैं, लेकिन स्टीमिंग को आप घर में ही एक स्टीमर जिसमें पानी डाल के आप जो है स्टीम को जनरेट कर सकते हैं।
जी। हम्म।
और पर्टिकुलर जहाँ पे हमने स्नेहन किया वहाँ पे आप जो है टॉवल से ढक के, जैसे चेहरे पे किया तो टॉवल से ढक के उसको हम माइल्ड स्टीमिंग करनी चाहिए।
जी।
और गर्मियों में स्टीमिंग थोड़ा बहुत अपने नेचर और बॉडी के हिसाब से ही करना चाहिए।
जी।
फोर्थ स्टेप हमारा आता है उद्वर्तन, स्क्रैपिंग, जिसको कि हम स्क्रबिंग भी बोलते हैं। आपने देखा होगा फेशियल से पहले हमें स्क्रबिंग करी जाती है, अखरोट के छिलके इत्यादि क्रीम बनाई जाती है, लेकिन वो क्रीम अक्सर जो है हानिकारक रहती हैं।
स्क्रबिंग। हाँ।
तो आयुर्वेद में बहुत सदियों से नुस्खे चले आ रहे हैं, इनको आजमाना चाहिए। एक आपने घर में देखा ही होगा, जैसे बेसन होता है, तो बेसन बनता कैसे है?
हाँ।
चने को जब हम भून लेते हैं और उसको जो है बेसन बन जाता है, उसको पीस के रख लेते हैं। तो एक कटोरी में बेसन लेके आप उसमें थोड़ी आधी चम्मच हल्दी डाल सकते हैं और उसमें जो है गुलाब जल या दूध से आप जो है एक लेप बनाएं, उपटन बनाएं और उसको पूरी बॉडी पे आप जो है उसको अप्लाई करके फिर उसको जो है थोड़ा सूखने के बाद उसको स्क्रैप करें उसको। तो इससे जो है डेड टिश्यू ख़त्म होते हैं, त्वचा की जितनी भी जो है बीमारियां ख़त्म होती हैं, नेचुरल ग्लो आता है।
जी।
और उपटन के लिए अलग अलग प्रकृति के हिसाब से अलग अलग चीज़ें हैं। जैसे घर में मूंग की दाल होती है तो हरी साबुत मूंग की दाल बहुत ही बढ़िया एक उपटन के लिए है और ये स्पेशली फेस के लिए बहुत रिकमेंडेड है, फेस के लिए बहुत अच्छा होता है।
हम्म। जी।
और बेसन जो है एंटायर बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। इसके अतिरिक्त आप जौ के आटे का भी कर सकते हैं, मसूर की दाल का भी कर सकते हैं। तो आप जो है एज पर नीड, अगर आपकी Skin अगर बहुत हाईली ऑयली है तो आप इसमें जो है थोड़ा सा मुल्तानी मिट्टी मिला सकते हैं, 2 चम्मच एक कटोरी में।
हम्म।
अगर आपको जो है बहुत ज़्यादा ऑयल है तो इसमें आप लेमन भी डाल सकते हैं। अगर आपको जो है त्वचा अगर ड्राई हो रही है तो आप इसमें मलाई डाल सकते हैं, दूध डाल सकते हैं, ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं।
हाँ। हाँ।
और अगर आपकी सामान्य त्वचा है तो आप दूध से या पानी से ही लेपन कर सकते हैं।
जी।
तो उद्वर्तन में जो है सदियों से चला आ रहा है। शादी से पहले आपने देखा होगा एक रूटीन प्रक्रिया हुआ करती थी और एक हमारी लाइफ का एक निश्चित रूप से एक महत्वपूर्ण पार्ट ये होना चाहिए।
हाँ।
उद्वर्तन बहुत ही इफेक्टिव है, इसको करना चाहिए।
स्क्रबिंग।
यस। हमारा पांचवा स्टेप है इसका फेस पैक, लेपन।
हाँ।
लेप आयुर्वेद में बहुत ही शानदार प्रक्रिया है, बहुत ही विश्वस्त जो है फार्मूला है। लेप को लेपन लिप्त नाम से कहा गया और लेप को ही फेस पैक भी कह सकते हैं। आयुर्वेद में 3 प्रकार के लेप बताए हैं। दोषघ्न लेप, जब कोई पर्टिकुलर बीमारी को दूर करें। विषघ्न लेप, जब हमारे बॉडी के पॉल्यूशन और टॉक्सिटी को ख़त्म करें। और वर्ण लेप, जो हमारे प्राकृतिक ग्लो सौंदर्य को निखारें।
हम्म।
ऐसे जो है वर्ण लेप का प्रयोग जो है हमारे महर्षि सारंगधर ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताया। उन्होंने उत्तरखंड सारंगधर संहिता के अध्याय 11वें के 9वें श्लोक में बताया कांतिकर लेप, जिसको कि वर्णकर लेप भी कहा गया। कांति माने चेहरे की जो चमक को बढ़ाए, ग्लो को बढ़ाए और कॉम्प्लेक्शन को निखारे।
जी।
तो बहुत ही बेहतरीन, इसमें सिर्फ 6 चीज़ें हैं, आप नोट कर लीजिए। पहला है इसमें रक्त चंदन, लाल चंदन होता है, इसकी कास्ट का हम प्रयोग करते हैं। तो सारी चीज़ें समभाग लेनी है। अगर आपने जो है एक चीज़ अगर कोई 50 ग्राम ले रहे हैं तो सभी को 50-50 ग्राम लेना है या 100-100 ग्राम लेना है, तो आप फार्मूले को समभाग रहे हैं।
हाँ, मतलब सभी इंग्रेडिएंट्स इक्वल क्वांटिटी में।
तो पहले हमने रक्तचंदन लेना है, दूसरा हमने मंजिष्ठा लेना है, तीसरा हमने लोध्र लेना है और चौथा घटक है हमने कुष्ठ लेना है, कूट जिसे कहते हैं, ससूरिया लप्पा एक जो है बॉटनिकल स्पीसीज है जो कि हमारी रिंकल को ख़त्म करती है, चेहरे की व्याधियों को ख़त्म करती है और हमारे चेहरे पे नेचुरल ग्लो लाती है, बीमारियों को ख़त्म करती है।
जी
इसी तरह हमारा आता है प्रियंगु, कैलिकार्पा जो एक करके है, ये मैक्रोफाइला, ये बहुत ही बढ़िया रहता है प्रियंगु। प्रियंगु से जो है नेचुरल रंगत हमें प्राप्त होती है और इसको हमने प्रयोग करना है। इसके अलावा फिर आता है हमारा बटांकुर, जो बड़ होता है बरगद, आप अभी देख रहे होंगे बरगद हमारे साथ में साइड में लगा हुआ है।
जी।
तो बरगद के जो अंकुर होते हैं, बटांकुर इनको कहते हैं, या बड़ जटा, जो भी आपको अवेलेबल हो उनको आप इसमें लें। इसके अतिरिक्त मसूर की दाल, ये 7 जो है घटक हैं, रक्तचंदन, मंजिष्ठा, लोध, कूट, प्रियंगु, बटांकुर और मसूर की दाल, ये 7 घटक को समभाग लेकर इसको पीस कर रख लें और जब भी आवश्यकता हो इसको जो है हम लेपन के लिए, फेस पैक के लिए प्रयोग करें। और इसमें हम जो है दूध से, मलाई से या मुल्तानी मिट्टी डालकर या जो है शहद डालकर अपनी त्वचा और अपने विशेषज्ञ से परामर्श करके पर्सनलाइज जो एक सलाह लेकर इसको करना चाहिए।
मतलब इसमें अगर किसी की Skin ऑयली है तो मुल्तानी मिट्टी डाले, और किसी की Skin ड्राई है तो मलाई या फिर दूध डाल सकता है, ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं, और नॉर्मल Skin वाले तो फिर कुछ भी मिला के इसमें डाल सकते हैं,
यस, ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं। हाँ, अगर ज़्यादा ऑयली है तो उसमें लेमन डाल सकते हैं।
लेमन डाल सकते हैं, लेमन और मुल्तानी मिट्टी।
हाँ,
सर आपने बीच में सेकंड स्टेप बताया था ऑयलिंग, कि ऑयलिंग करना बहुत ज़रूरी है क्लिनजिंग के बाद, लेकिन ये ऑयलिंग जो होती है फेस की, oily skin वाले कैसे करेंगे? क्योंकि ऑयल उनकी तो Skin ऑलरेडी ऑयल को प्रोड्यूस कर रही है।
देखिए हमारी त्वचा में आयुर्वेद के हिसाब से भ्राजक पित्त होता है। भ्राजक पित्त जो है इसको भी भोजन चाहिए।
हम्म।
जिस प्रकार हम शरीर में खाते हैं इसी तरह हमारी त्वचा को भी भोजन चाहिए। त्वचा का सबसे बढ़िया भोजन क्या है?
जी।
विटामिन डी, सूर्य की किरणें।
हाँ।
तो ये सूर्योदय के समय पे, ऐसा नहीं कि दिन में धूप निकल रही है और आप ले रहे हैं, तो ये सनरेज आपकी त्वचा को डैमेज भी कर सकती हैं।
हम्म
तो त्वचा में जो है भोजन के लिए सबसे बेहतरीन है विटामिन डी, जो कि हमें सूर्य की किरणों से प्राप्त होता है। सेकंड वन is भ्राजक पित्त के नरिशमेंट के लिए स्नेहन। तो स्नेहन के लिए त्वचा में तेल तो आवश्यक है, लेकिन अगर हम कफज व्यक्ति हैं तो हमने रोज़ ना प्रयोग करके उसको वीकली प्रयोग कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
और स्नेहन के बाद अल्टीमेट उसको क्लीन करते हैं, स्टीमिंग करते हैं। तो ये पर्टिकुलर ऑयल सिर्फ आपके मेंटेनेंस के लिए।
ओके, मतलब Skin की मेंटेनेंस के लिए, skin care के लिए है।
Yes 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 yes.
Sir इसके अलावा ये तो आपने फेस पैक बता दिए, अगर नेचुरल डाइट में खाना चाहे तो क्या खा सकता है?
देखिए, स्वस्थ रहने के लिए आयुर्वेद में हमेशा इस चीज़ बात पे जोर दिया गया कि आप अपनी पहले प्रकृति को जानो, अपने टेम्परामेंट को जानो, उसके अनुकूल आहार विहार औषधियों का सेवन करें, लेकिन वो मन के अनुकूल हो। आप जो है एक आइडियल दिनचर्या, ऋतुचर्या, रात्रिचर्या और सद्वृत्त का पालन करें, हैप्पी और हेल्दी लाइफ रखें, eat well, sleep well, tension और स्ट्रेस फ्री लाइफ को जिएं और जीवन में योगासन को, योग को ज़रूर आजमाएं। और स्वस्थ रहने के लिए कुछ आसन बहुत ही बेहतरीन हैं, जैसे कि शीर्षासन, जिसमें कि डायरेक्ट हमारे शिरोभाग की तरफ जो है ब्लड का सर्कुलेशन होता है, शीर्षासन। और शीर्षासन करने में हर किसी को सुविधा नहीं रहती, तो मत्स्यासन जो है बहुत बेहतरीन है जिसको कर सकते हैं। और एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है that is kapalbhati. कपाल हमारे कहते हैं फेस, फेस को बोलते हैं, और भाती माने चमक, लश्चर लाना। तो इसके लिए कपालभाति के माध्यम से हम जो है अपने त्वचा को अच्छा रख सकते हैं। और वॉक करना चाहिए, एरोबिक एक्सरसाइज करना चाहिए और नेचुरल और सात्विक भोजन को ग्रहण करना चाहिए। तो ये हमारी त्वचा को केयर करते हैं। और जब भी हम बाहर निकलें तो अपनी Skin को प्रोटेक्ट करें। अगर धूप ज़्यादा है तो छाते का प्रयोग करें, और अगर जो है कहीं डायरेक्ट सनरेज ना जाएं और धूप को अवॉइड करें।
जी। बाकी सर धूप से सनबर्न भी होता है, तो हम लोग अगली वीडियो में आपको बताएंगे कि आपको सनबर्न के लिए कोई केमिकल वाले प्रोडक्ट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप नेचुरली घर पर ही सनबर्न से बचने के लिए और Skin पर जो सनबर्न के बाद टैनिंग हो जाती है उसको कैसे नेचुरली दूर कर सकते हैं।
जी जी
तो सर वो हम अगली वीडियो में बताएंगे।
जी जी जी।
तब तक के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद सर कि आपने हमें इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर की कि नेचुरली घर पर कैसे फेस पैक तैयार करके अपना फेशियल कर सकते हैं, और ये लोगों के लिए बहुत कॉस्ट इफेक्टिव भी होगा, उनके पैसे भी बचाएगा और केमिकल वाले प्रोडक्ट से होने वाले इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन को कम करने में भी हमारी मदद कर सकता है। उम्मीद करते हैं आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशनल ये वीडियो रही है। अगर आपके कोई क्वेश्चंस है आपकी किसी भी इलनेस से रिलेटेड, किसी भी बीमारी से रिलेटेड, नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे सर के माध्यम से और अलग अलग डॉक्टर्स के माध्यम से आपकी इलनेस के सॉल्यूशन आपको देने का, ताकि आप वेलनेस की तरफ बढ़ सके। धन्यवाद।